पिछले 20 सालों में दुबई एक Global Financial Hub और एक Most Visited Tourist Spot बनके उबरा है हर कोई लाइफ में एक बार तो दुबई जाना चाता है मैं भी दुबई के पास खुद का खाना, पानी, मिनरल्स या गोल्ड नहीं है पर फिर भी यहाँ पर है दुनिया का सबसे बड़ा Mall, सबसे बड़ा Tower, दुनिया का सबसे बड़ा Gold Market, The Gold Soup और Man-made Island, Palm, Jumeirah लोगों को लगता है यह सब Oil की वज़े से हुआ, बट reality सुनकर आपके होशोट जाएंगे ओईल का कंट्रिबूशन दुबई की GDP में 1% से भी कम है, जो कभी 20th century में 50% से भी जादा हुआ करता था तो अगर प्रोग्रेस ओईल की वज़े से नहीं हुई तो हुए कैसे? जानने के लिए जाना पड़ेगा 100 साल पीछे UAE, United Arab Emirates, ये एक साथ Emirates का फेडरेशन है, दुबई और अबुधाभी इनी साथ में से दो Emirates है ओईल के डिस्कवर होने से पहले सारी गल्फ कंट्रीज इंकम के लिए परल इंडस्री पर डिपेंडन थी पर 1920s में जैपैन के सस्ते आर्टिफिशल परल्स और Great Economic Depression की वज़े से गल्फ रिजन की परल इंडस्री का डिकलाइन शुरू हुआ और फिर 1930s में अबुधाबी ने उनके जमीन पर बहुत बड़े ओईल रिजर्व्स डिस्कवर की और पूरे गल्फ रिजन का फोकस ओईल इंडस्री की तरफ चला गया पर दुबई को कोई significant ओईल रिजर्व्स नहीं मिले यही कारण था कि दुबई और अबुधाबी के बीच में चले आ रहे सालों के border disputes ने वोईलन टर्न लिया और 1947 में दोनों के बीच armed conflict शुरू हुआ अंग्रेजों ने इंटर्वीन करके war तो रुखवा दी पर दुबई को आर्थिक मंदी में जाने से बचा नहीं पाये था दुबई की economic problems इतनी बढ़ गए थी कि वहां के लोग भुकमरी से मर रहे थे और दुबई छोड़कर बाकी गल्फ countries में migrate कर रहे थे दुबई के रूलर्स को समझ आ गया था कि कुछ तो करना पड़ेगा यही entry हुई शेक राशीद बीन सैदल मक्तूम की उन्होंने दुबई का रूलर बनते ही वहां के infrastructure को पूरे तरीकी से transform करने का decide किया जिसके लिए उन्होंने दो sources से funding इकटा की समुदरी मार्गो की ट्रेडिंग एक्टिविटीज से नंबर टू मिस्टर शेक ने एक बड़ा लोन लिया दुबई में infrastructure बिल्ड करने के लिए वो पैसा उन्होंने प्राइवेट कंपनीज को establish करने पर electricity lines, telephone services, trading ports और दुबई का सबसे पहला airport बनाने के लिए खर्च किया इन सब कामों में British Empire ने उनकी काफी मदद की और इसके बदले में उन्होंने इस region को British Protectorate के रूप में establish किया दुबई 1971 तक एक British Protectorate बना रहा और आज भी UK और दुबई के बीच एक strong business relationship है ये पूरी कहानी हमें बताती है कि दुबई शुरुवात से ही economically पूरी तरीके से oil पर कभी dependent था ही नहीं बलकि oil से आने वाले पैसो को शेक राशित की futuristic economic strategy को fund करने के लिए इस्तमाल किया गया strategy ये थी कि दुबई की oil based economy को tourism, trade और finance based economy में transform किया जाए इस strategy की success का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हो कि दुबई का cargo port जेबल अली Middle East का सबसे busiest port है और UAE के लिए सबसे बड़ा valuable asset भी है ये port इतना successful इसलिए है क्योंकि ये जेबल अली के economic free zone जैबजा में located है जो दुनिया का सबसे बड़ा economic free zone है इसके अलावा भी दुबई में 20 और economic zones है जो tax breaks, custom duty benefits देकर और businesses को developed infrastructure प्रोवाइट करके attract करते है वो भी without any foreign ownership restrictions के जाबजा जैसे एक अकेले economic free zone में हजारों कमपनियों से इतना investment आता है कि वो UAE के total foreign investment का 20% है दुबई के success के पीछे एक बड़ा reason ये भी है कि उनको इंडिया, पाकिस्तान और बांगलादेश जैसे देशों से सस्ता labor मिल जाता है और वो उसको पूरे अच्छे तरीकी से use ही नहीं बलकि exploit करते है UAE migrant population की list में top 5 में आता है क्योंकि यहां की 80% population दूसरे देशों से आई है उनकी majority of workforce South Asia से आई है ये लोग कम पैसों में और खराब working conditions में भी लंबे समय तक काम करते है Most cases में उनके passports भी उनसे चीन लिये जाते है सुधा मूर्ती जी की इस किताब में आंदरपदेश, तामिल नडू और केरला की कई ऐसी ओरतों की कहानी बताई है जिनको Infosys Foundation ने कुवेट और दुबई जैसे देशों से बच के निकलने में मदद की इन में से एक थी आंदरपदेश की नजनीम जिनको अपनी तीन बेटियों की शादी के लिए पैसों की जरूरत थी एक agent ने बहुत पैसे कमाने और अच्छी working conditions का लालज देकर नजनीन को दुबई भेचा पर वहाँ पहुशते ही उनसे किसी रोबोट की तरफ बिना किसी चुट्टी के दिन रात काम कराया जाने लगा अगर वो बीमार भी पढ़ती तो उन्हें डॉक्टर से मिलना अलाउट नहीं था घरवालों से फोन पर बात करना अलाउट नहीं था जो भी लेटरस वो अपने घरवालों को लिखती वो घरवालों तक कभी पहुशते ही न और तो और एक बार जब बीमार होने की वज़े से उन्होंने अपनी मालकिन से चुट्टी मांगी तो घुसे में आकर उनकी मालकिन ने गरम स्पून से उनके हाथ को जराया दूसरी एक थी केरला के और्फनेज में पली बड़ी कॉन्वेंट टीचर ग्रेसी जिनको वहाँ जॉब मिली थी बच्चों को घर पे ट्यूशन पढ़ाने की नजनीन के जैसे तो शुरुआत में ग्रेसी के साथ बुरा बरताव नहीं किया गया उनको इंडिया आने के लिए वेकेशन वगेरा भी मिल जाती पर जैसे ही वो बच्चे बड़े हुए उन्होंने अपनी टीचर ग्रेसी को ही छेड़ना शुरू कर दिया एक बार तो उनके साथ जबरदस्ती करने की भी कोशिश की गई पर वो बच निकली जब उन्होंने अपनी employer की wife को ये सब बताया तो उसने कहा तुम attractive हो ये सब तो तुमारे साथ हो गई इन सब लोगों को फसाय रखने के लिए salary मंधली नहीं बलकि 6 महिने में एक बार दी जाती है हमेशा 6 महिनों का backlog रखते है ताकि अगर ये लोग बीच में घर पे जाए भी तो पिछले पैसे मिलने की लालच में फिर से वापस आए इन दोनों जैसी सेकड़ो औरते अपनी जान पर खेल कर वहाँ से बच निकल कर वहाँ बने shelters का सहरा लेती है और wait करती है कि कोई उनको इंडिया जाने में help कर दे इस किताब में 10 साल पहले की घटनाय लिखी गई है शायद अब वहाँ कुछ बदला हो कुछ सालों पहले जब human rights commission ने इसके खिलाफ आवाज उठाई थी तब 2017 में UAE के federal national council ने एक bill पास किया जिसमें workers के लिए 30 दिन की paid leave और हर हपते की एक चुट्टी medical insurance और काम शुरू करने से पहले contract देना शुरू किया गया पर ground level पर सच में workers की working conditions कितनी सुधरी है ये बहुत बड़ा question mark है दुबई के rulers और investors के लिए ये सस्ता workforce ही है जिसने दुबई को दुनिया का fastest growing metropolitan city बनाया है international travel में दुबई का airport आज दुनिया का सबसे busiest airport में से एक है दुबई के visionary future plan में अब शामिल है artificial intelligence, blockchain tech और hyperloop जैसी advanced transportation system जब शेक राशीद ruler बने थे तब वहाँ सिर्फ एक road, एक hospital और कुछ basic schools ही बनी हुई थी जिस तरह शेक राशीद के एक economic strategy की वज़े से दुबई इतना अमीर बना, ठीक उसी तरह आज से 1500 साल पहले रशिया के एक राज्या की war strategy की वज़े से रशिया दुनिया का सबसे बड़ा देश बना by area जानने के लिए देखिये रशिया के सबसे ताकतवर आदमी की कहानी